Hello Friends, Asrikaal, Welcome to Race Academy Official, Welcome to this Weekly Krunt Affair Show, जिन्दे चापाँ, पूरे वीक दा एक एनाल्सिस जड़ा है, एस सोट ओफ एनाल्सिस अपा कर देयां कि मेन में न्यूस की रहियां, पूरे हफ़ते देयां and उन्ना देख जड़े most important MCQ जो उन्ना चो बंदे है, वो अपा एस क्लास देवेच हर हफ़ते डिसकस कर देयां, सो जिवेगी मैं थोनू हर वारी दसना कि एक लास उन्ना सारे एक्जाम्स लई, चाए ओ एक्जाम नैप तसील दार्दा आनवाला एक्जाम होवे, चाए जिले दार्दा, चाए पंजाब पठवारी जो की इकठा ही होना है, लेकिन और जेड़े जिवे एक्जाम्स जिनना दे वेच वी जर्नल नोलेज या जर्नल अवेरनेस जड़ी हो पुछी जानी है, उनना दे वेच करंट अफेर्स जड़ा हो बहुत ही ज़्यादा इंपोर्टेंस रख दे, एची तुसी PCS परीदे पेपर्च भी देख ली होनी है, कि जिननने वे जर्नल अवेरनेस जड़ा पॉर्शन है किसे वी एक्जाम दा, उन्द एक most important content जड़ा हो पांचन दे, तो एड़नों रोज पढ़न दी वी जूरूत पे दी है, एद्दा नहीं है कि अगर आपा सिरफ एक weekly class दे ही dependent रहे जिए, ए ज़रूरी नहीं है, तुसी करो, लेकिन ए देली basis दे तुसी चाहिए कोई भी newspaper, कोई भी एक newspaper follow कर लो, कोई भी government दी, कोई एक जड़ी app है, जड़ी authentic जिन्हों आपा app कहा देने है, तुसी हो ऐस एप नो follow कर सकते हो, तो लगा ताज जड़ा current affair कर दे रो, as class देवेच आपा हर हफते, पूरे हफते दा एक analysis ऐस तरीके sort of null कर देया, कि उन्देच आपनों एक idea हो जड़ा है, कि पूरे हफते देवेच की की चीज़ा हो जड़ा, तो जड़ियां जड़ियां चीज़ा हो जड़ियां, कि आपा उननों टच किता है, उनना चीज़ां आपा पढ़े है, या नहीं पढ़े है, हाँ ए जड़ियां प ट्वंटी आउट ओफ ट्वंटी आ रहे है या नहीं आ रहे ठीक है जी सो ए चीज़ तुसी जुरूर फोलो कर सकते हो नाल दी नाल अगर तुसी कोई वी एक न्यूस पेपर पकड़ लो तो उस न्यूस पेपर नूँ डेली तुसी थोड़ा थोड़ा पड़ो ते उस तो बा बर्नीग इशूस तो बाद आपकरांगे जिंदे चार्ज आपा 20 कोईश्चन्स चड़े है तो आपकरांगे हर वारी तरह सब तो पहले आपकर देख दिया कि बर्नीग इशूस रहे केड़े-केड़े सब तो पहले आपकरांगे पूरे वीक देवेच इंपोर्टन डेज केड़े-केड़े रहे उन्हादी केड़ी-केड़ी की तीम सीगी या उन्हादी की सिग्निफिकेंसी कदों तों क्यों उन्हाननू सेलिब्रेट जड़ा है और किता यंद है फिर बुक्स जड़िया है का इंपोर्टन सेक्शन रेंदा है बुक्स है नोथर सो उन्हादे चो कोस्चन बन सकते है फिर एक बहुती इंपोर्टन जड़ा बिल है वो कैबिनेट ने अप्रूफ किता स्पेशली राज्यसभा ने अप्रूफ किता मेजर पोर्ट्स अथोरिटी बिल सो एंदेज की की कर रहे हैं वो सारा कुछ देखांगे फिर एस हफते जड़ा है यह मार्स दे जड़े प्रोब है वो बड़े इंपोर्टन रहे चाइना तो पहला यूएई तो स्टार्ट करके यूएई दे प्रोब पारे आपा पिछले हफते गल खेती सी फिर चाइना दा प्रोब ते बिल रहे है जी अपने बर्णिंग इशुज जिना बारे आपने डिसकेशन करन तो बाद देन आपा चलांगे अपने पूरे हफते दे मोस्ट इंपोर्टन एमसी क्यूबाद में गल कर देया जी सब तो पहला important days, important days दी गल कर देया था पहला important रहे है जी February 8, 8 February 2020 अगर नाल दो ज ऑफ एवरी फैब्रयरी हर फर्वरी जड़ा सेकंड मंडे होंदे है ओस मंडे नू जड़ा है ओंडे या उब्जर्व किता है इंटरनेशनल Epilepsy Day, तो अनो पता ही और इपिलैपसी जड़ी है, वह मिर्गी दा प्रॉलम रगहा है, जिन्दे चे कुई किसे नो मालनों मिर्गी दा दो रहा या नफोर्टिवलेटी किसे नो एसरन दी कोई प्रॉलम हों दी है, वह उसे बारे observe किता गया 8 February 2021 फेर गाल करते है जी February 10th 10 February नो observe किता गया word pulses day so pulses की होंदा है जी pulses होंदा है जिन्नों अगर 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 देशी लेंगवेज कहा दिना है कि मोटा अनाज so मोटा अनाज मीज लेंटिल्स हो गिया ड्राई पियाज होगे चिक पियाज होगे pulse day दे तोरते 10 फरवरी नो ते यंदी as far is the theme रही nutritious seeds for a sustainable future so यंदी theme रही nutritious seeds for a sustainable future so अगर theme भी है day भी है so question कही वरी question या थो नो पता होना चाहिए कि नो observe कौन करते है UN तो observe करते ही करते है कुगी word pulses day है UN धी organization है food and agriculture organization food and agriculture organization word pulses day नो observe कर दी है अगर आपा food and agriculture organization दी गल करिए तैदा headquarter है Rome Italy दे वेच Rome Italy and this headquarter है ये बनिया सीगा establishment हुई सीगी 16 October 1915 ता करके जड़ा 16 October देन होन दे है ये नो word food day दे रूप दे वेच मनाने या so मेरी photo दे उपर ना आ गया होगे ठीक है अगर आपा ड्रेक्टर जनरल दी गाल करिए FAO दे ता O है क्यू डोंग्यू ठीक है जी ए एनदे क्रंट है जड़े चाइना दे पहली वरी प्रेजिडेंट बने सीगे food and agriculture organization दे जिनना दाम है क्यू डोंग्यू ठीक है जी तो ए ए सारी चीज़ा जी food and agriculture organization बारे जड़ा अब्जरब करते है word पलसीज डे ते जिन्दी theme भी थोटे सामने लिखी होई है ए जी 10 फरवरी बारे फिर काल करते है जी 11 फेबरी 11 फेबरी मनाया यंदा है 11 फेबरी बर्थ एनिवर्सरी हों दिया है युनानी दे एक्सपर्ट हकीम अजमल खान जी दी अगर अपा कहिए कि युनानी पदती दे जाने मने एक्सपर्ट सी दिली दे वेच एक उनिवर्स्टी है जामिया मिलिया इसलामिया जामिया मिलिया इसलामिया दे he was one of the founder एन ना दी बर्थ एनिवर्सरी नो celebrate किता है युनानी दे रूप दे वेच युनानी तो नो पता है युनानी इस पार्ट ओफ हिंदूस्टानी युँ आपा कहा दिए कि traditional medical पदती तो आयुश मंत्राले है हिंदूस्टान ने इडिया ने आयुश मंत्राले एक बनाया होया है specially ज़ी ए ऐस तरनानी पदती है उस पदती नो वर्ड वाइड लेके जानवास दे तो आयुष दी की फुल फॉर्म होंदी है आयुष दी फुल फॉर्म होंदी है आयुर वेदा, योगा एंड नेचरोपैथी युनानी, सिद्धा एंड होमियोपैथी तो ए मैं थोनू एक वीग पहला भी दस्या सिगा कि आयुष जड़ा है उन्दे सारे डेज थोनू पता होने चाहिदी है जड़े-जड़े मैं नाम बोले है अनना दी फुल फॉर्म देवेच उस बात हनू आयुष मंत्रालय बारे भी पता होना चाहिदी है जिन्दे वैसे ता मिनिस्टर है गिया है शिरिपद येसो नायक बट ड्यू टू इस एक्सिडेंट एन अधर जड़ा एस मंत्रालय अधर जड़ा कारया भार है वो एकवरी किन्नू दित्ता होय है अपने स्पोर्स मिनिस्टर किरिन रिजी जुजीन जिन्हा दी कॉंस्टिट्वेंसी है वेस्ट अरुनाथ चरपदेश ति अगर कोश्चन आवे कि शिरिपद येसो नायक जी दी कॉंस्टिट्वेंसी की है गी है तो वो कॉंस्टिट्वेंसी है नोर्थ गोवा ठीक है जिसो ये सारी चीतों नो पता होनी चाहिए है वर्ड युनानी डे फेबरी 11th फेर गाल करते हैं जी 11th फेबरी नो ही इंटरनेशनल डे ओफ विमेन एंड गर्ल्स इन साइंस ये भी observe किता है यंदे है मनाया है यंदे इंटरनेशनल डे मीन्स साइंस दे वेच या विमेन एंड गर्ल्स लाई साइंस दी की महता है गी है या science दे वेच जड़ा है women and girls दी की importance गी है so importance दिखान वास्ते ही जड़ा है women scientists at the forefront of fight against covid-19 so covid-19 fight दे वेच जड़ा forefront दे वेच ठीक है जी आप corona warriors कहा देने है जो frontline workers गे उनना दे वेच जड़े women scientists ले उनना देडिकेट किता गया as for the theme जड़ी है so 11 February याद रखना है जी international day of women and girls in science एननों तो सही national science day ना लों confuse नहीं करना national science day अठाई फरवी नों बनाया है जिस देन डोक्टर सीवी रमन जड़े है जिनाने रमन effect दी जड़ी खोज है वो कित्ती सीगी जिनानों उसकार के nobel prize भी मिले आ सीगा वो फेब्रारी अठाई है वो आपा लास्ट वीक देवेच गल करांगे जड़ा है that is February 11 international day of women and girls in science नेक्स्ट आजी, February 12th, 12 फर्वरी जड़ा है, ओ बनाया है इंडिया देवेच, National Productivity Day, जिन्नों की National Productivity Council जड़ी है, ओ सेलिब्रेट करवा दिया है, जिन्नों की जड़ी है, ओसे तरह किसे भी प्रोसेस जड़ी है, ओ अपा प्रोडक्टिविटी जड़ी है, ओ अपा प्रोडक्टिविटी जड़ी है, आप प्रोडक्टिविटी जड़ी है, ओ अपना प्रोडक्टिविटी जड़ी है, ओ अपना प्रोडक्टिविटी जड़ खेंध जड़ी है ओं इंड्र स्टीन प्ट अब भूर्ड हों दिया चो से अज प्रॉडवीटी नू डेकेंट किता होय दै ए नचंड प्रॉडघ्ट इन ने इक बनान दिया अगर आ अपा एस कांचिल कर ही यह अ दिया और है Ministry of Ministry of Commerce and Industry Commerce and Industry and they under run ढ़ी है so you know कौन minister है गया दे and the minister कौन है गया है ministry of commerce and industry जिन दे minister है प्यूष गोयल तो अगर आपा National Productivity Council दी गाल करिये इची एन 1958 दे विच बनाई गई सी and the establishment जड़ी है establishment हुई सी 1958 दे विच निवु डेल्ली येभ्धा हेड कोटर एट गए हेड इन्दे जड़े क्रांट चीफ है गए है टरन जड़े है इन्दे है फटीविटिविटी काउसील दे ऊह गए है मिस्टर अरून कुमार-अरून कुमार-ज्रा छी जड़े है वह एंदे करंट हैड है गया है तो याद रखना है नेशनल प्रोड़क्टिविटी काउंसिल जड़ी की नेशनल प्रोड़क्टिविटी डे नूँ सेलिब्रेट करवां दिया है बारां फर्वरी नेक्स्ट जी 13 फेब 13 फेब होंदा है वर्ड रेडियो डे तो रेडियो दी इंपोटेंस चाहिए वो कम्मुनिकेशन देवेच होवे या वर्ड दी डेवलप्मेंट देवेच होवे रेडियो दी इंपोटेंस नू दर्शान वास्ते तेरां फर्वरी दा देन हर साल वर्ड रेडियो डे नू डेडिकेट जड़ा है वो कित्ता होया है वर्ड रेडियो डे जड़ा है उन्दी ऐस वरी थी थीम रही नू वर्ड नू रेडियो एन नू भी वैसता युएन सेलीब्रेट करवांदा है तेकिन युएन दी वज़ाई भी अगर आपा स्पैसिफिक तो युनेस्को युनाइटिड नेशन एडुकेशन साइंटिफिक एन कल्चरल ओर्गिनाइजेशन जिन्दा हैड़कॉर्टर पैरिज फ्रांस देवेच है ठीक है जी तो 16 नमबर उनिशो पंताली नुए बनेया सी युनेस्को इन्देश है गया है मिस ओधरे ओजूले तो यह मैं थो बोलके दासता वैसे ही थो पता ही होगा युनेस्को बारे था वर्ड रेडियो डे युनेस्को सेलिब्रेट कर दा है हर साल तेरा फरवरी नेक्स्ट गल कर द स्रोजनी नाइडू स्रोजनी नाइडू जी बर्थ एनिवर्स्टी हों दी है 13 फरवरी 1879 चेक कर ले ना उधो एनना देड़ा है एनना दा बर्थ होया सी गा सो तेरा फरवरी नू हर साल अपन नेशनल वीमेंस डे सेलिब्रेट कर देया ठीक है जी सो स्रोजनी नाइडू जेड़े की नोट शी वस पॉपुलर एज नोट ओनली दी फ्रीडम फाइटर जिन्ना ने अस है होग अंदोलन्दे वेच भी बढ़ चड़ के हिस्सा लित्ता भारत छोड़ों अंदोलन्च भी हिस्सा लित्ता उस तो बाद अगर आपा गाल करिये ता शी वास दी यहां सज रिंदी फाइटर चाबनेल चीरुपूलर कई जी अठीकी कलए तकरिकट मैंदन गवरनल है तमिला खाई संदर्राजन सोंत competitors पूंडु चेरीदा तो अगर कदे कोश्चन आवे कि हूँ वास दी फर्स्ट फीमेल या फर्स्ट वीमेन गवर्णर ओफ एनी इंडियान स्टेट देन दी आंसर विल भी स्रोजनी नाइडू स्रोजनी नाइडू जिनान उन्नों दी अवाज करके भारत को कोकीला या पर छेटी बुखसी न्यूस जी में मतमने खना दस्या कि एस हफ्ते जिडिंहां है बुखस काफी न्यूस देवेच रहें एस तो पहला बुखस तो पहला एक चीज में मतमनौ होगतास दा एनना डेस तो इलावा आट फर्वरी तो बारा फर्वरी अजड़ा है 8 फरवी तो 12 फरवरी RBI ने Financial Awareness Week दे रूप देवेच मनाया Financial Awareness Week यह वैसे Financial Awareness Week हर साली मना दे है कदो तो करन लगी है 2016 तो पिछले साल अग दी थीम सी MSMV एस वरी जड़ी जड़ी है तीम है दी Responsible Borrowing Responsible Borrowing तो बैंका नो जड़ी है इस दे थूप कि Responsible Borrowing कि अगर उनने बोरो करने अगर की करनी हों दी है बैंका दा काम है बोरो करना तो वो Responsible तरीके देनाल हो ठीक है जी तो ए भी डे जड़ा है AS Week ए न्यूस दे वे सीगा कि Financial Awareness Week आर भी ही ने जड़ा है वो सेलिब्रेट किता आठ परवी तो लेके बारा परवी था अगर गाल करते जी केडिया केडिया बोक्स जड़ियां है ओन न्यूस दे वे चरईया AS Week तो बोक दी गाल करते या पहली बोक है जी Platform Scale So Platform Scale Book दा नाम है एक किना ने लिखिया जी एक है गिया है संगीत पोल चोधरी So जीवें की थोनूँ पता है Books दा नाम ता तुसी आप दे की इंटरस्ट दे नाल ते आप दी नोड़े दे नाल एनननों तुसी त्यांच रखना हों दे थोड़ा थोड़ा आइडिया रख लाकरो कि केड़ी बुक केड़े फिल्ड दी है या राइटर दे नाम तो ओस रिके ना थोनूँ सारिया बुक्स दे राइटर जड़े है स्पैशली जड़िया बुक्स जदो भी तुसी एक्जाम देने हो पिछले 6 मिने तो लेके 12 मिने तक जड़िया बुक्स न्यूस दे वेच है उनना दे राइटर ते उनना दे राइटर जड़े है वो पुछ ले यांदे है स्प्लेटफर्म स्केल लिखिया जी संगीत पॉल चोदरी ने स्प्लेटर है जी व्यार्ज़। यू जिड़े की यूएस दे 46 प्रेजडेंट बने है उनना दे विग ब्रेदर यू जिड़े बड़े पाई है ना दे Hunter Biden जी, उन्ना ने एज़ी बुक लिखी है, जिदे डुनाल्ड ट्रम्प सीगे 45th President, वो काफी ज़ी है, वो ब्लेम लगांदे रहे है, Hunter Biden जी दे, चलो वो पुरानी गल है, लेकिन Hunter Biden ने बुक लिखी है, Beautiful Things, A Memoir, जो एज तुसी याद रखने है, नेक्स्ट है जी, हुने हुने आपा गाल किती, 46th President दी, हुने आपा गाल करते है, USA दी 49th Vice President, ते USA दी 1st Female Vice President, Kamala Harris, तो Kamala Harris दी जीवनी कहलो, या Kamala Harris दी लाइफ है, उन्दे ते बुक लिखी है, Kamala's Way, ए लिखी है जी, Dan Moran ने, तो ए बुक बहुत ही इंपोर्टन हो यादि, आणवाले एक्जामस वास्ते, Kamala's Way, ए बुक लिखी है, Dan Moran, नेक्स्ट गल करते हैं जी, Starstruck, Starstruck बुक लिखी है, Confessions by a TV Executive, एक बड़े जाने माने TV Executive रही है, उन्ना दे Confessions दे बुक है, Starstruck जड़ी की खुद लिखी है, Peter Mukerjia ने, Peter Mukerjia जी ने ए बुक लिखी है, Starstruck, Confessions by a TV Executive, तो नाम बड़ा इंट्रस्टीग है, नाम याद रखने हैे मेगना पंत जी ने एक लीखी है, ढूरीबल, वेडर्क्राइवा ने आएड गूणिवा था थी, श्॑त नू दिखादी हुए लिखी हुए है टिपाने कश्मीरची the Untold Stories ये लिखिया जी अरुन कर्माकर जी ने ती एनु जड़े जमु एन कश्मीर दे करंट जड़े लेटिनेट गवर्नर है शिरी मनोज सिना जी उनना ने ये बुक लॉंच किती है ये बिल्कुल लेटेस्ट न्यूज है पिछले दो दिना दी तिपाने कश्मीर ची बुक है अध अधिवा दी ग्रेट ठीक है जीड़े की मोरेन अंपायर दे किंग सीगे अना जी बिंदु सार दे बेटे तो अशोका अशोका दी अगर आपा गाल करिए ता अशोका दे बारे ओना दे जी वे किस तरह उन्ना ने जड़ा कलिंगा दा वोर है ओ किता उस्तो बाद उन्ना न ईचर पॉर्टी बिल 2020 जड़ा की राजय सबाद चटकिया ऑई स ताइं करके हैं आन्म नहीं लिखया क्यों किमst Chief Cloudो नां सेम हैं मेचर पॉर्टीष त्रश्ष दे वेचर एक पॉर्ट जड़ी है management दी authority जड़ी है और बनाई जाएगी the new bill has proposed simplified composition of board of the port authority तो हुन सिरफ 11 तो लेके 13 member होया करनगे तो major port authority bill दे वेच एचीज note किती है हुन कालान दिये कि exam दे वेच question की बनेगा, exam दे वेच question अगर आपा ऐस दी गल करिए ता सिरफ bill जड़ा है अप्रूव होया है उस bill दी सिरफ S.E. नू लेकी है कि port दी authority दे जड़े member है उननों किस तरीके ना केड़े केड़े field दे या किन्ने किन्ने member चुरने है so main तो उसी गाल नों समझो अगर आपा एक ये कि end वेच questions की बनेगा, ता question मेजर पोर्ट्स ओफ इंडिया दी ता मेजर पोर्ट्स ओफ इंडिया गरा पैथो शुरू करिए ता कांडला, मुंबई, जवाहरला नेरू पोर्ट, मुर्मुगावू पोर्ट, मैंगलोर, कोची, तुतिकोरीन, चेन्नाई, विशाखापत्नम, प्रादीप, तेक कैलकटा लेकिन एक इन्ने होई है, एक होई है ग्यारा, एंदे वेच दो जिड़े है उस तो बाद आई सी के, एक जड़ा पोर्ट है, जड़ा की वधावन पोर्ट, जड़ा की मुंबई दे कलो ही है, वधावन पोर्ट, मा राष्ट्रा दे वेच, ओ बनाया गया नमा, फिर एक एन परसाद मखरजी पोर्ट, केडे पोर्ट दे नाम नू चेंज कीता गया है, केड़ा पोर्ट नहां चो रितวराइन पोर्ट है, केड़ा पोर्ट है जिते सब तो ज़्यादा, सिल्ट दा इशू रिंद है, मिट्टी दा इशू रिंद है, एददा दे कोष्ट भी पुछे, थोड़ तो जा सकते है ठीक है जी East Coast दे उपर केड़े केड़े है West Coast दे उपर केड़े केड़े है सो ऐस तरह द एक कोशचन अगर थोनुं आनगे तो अपको किमें करने पहाणगे 13, 13 major ports दी जडिवी detail है वो थोनुं पढ़नी पाएगी so am your host है दोस्ट एक आम तुसी नहीं करोंगे एक आम तुसी सिरफ सुननदा करोंगे तिया आप देखलो नोट करनदा करोंगे एक काम में थोड़ेली करता है आप देखलो नोट करोंगे उनना थो एकजाम देवे ज़्यादा याद रहेगा अगर आप पोर्ट दी गाल करिए पहला पोर्ट आप आप इस्ट कोर्श तो चल देखलो पहला पोर्ट है जी कोलकता पोर्ट पोर्ट है जड़ा की हुगली रिवर दे उपर लोकेट कर दे हैं मीर्स जड़ा एंदे बेचे सिलड़ दा इश्व आजण दा है जी डोड्स हीटर क्रदा्य है में और शुट dipping इसे लेंड लु लॉक करकुट से जाएटल करोट हाए बड़्यमा केड़क में अनिए पर अगर आपा घलकाछा ही लेकिन हधी पर्ट और कोलकता पोर्ट आदे खोदी वेल निखे होया है पार्ट ओफ कोलकता पोर्ट ट्रस्ट होंता थोटी मंजेगी ना सो कोलकता पोर्ट ट्रस्ट दा ही एक पार्ट है हल्दिया पोर्ट ये भी रिवराइन पोर्ट है जड़ा की हल्दी रिवर ते हुगली रिवल दे मीटिंग पॉइंट ते मन्द है एक इंडियन कोस्टगार दा बेस भी है एक हुगली रिवर ते होन करके काफी बारी जड़ा है नों सिल्ट इशू आया दा है काफी बारी जड़ा ना चाहा जाए वो बहुत जारी जड़ी गिल्ली मिट्टी हों दिया हों दे फास जन्द है फिर बास जड़ा है उन्हों रिमूव करके ओ ऐस तरह दी प्रोलम जड़ी है एक इस पोर्ट ते आधी रंदी है विकोज इट इस रिवर राइन पोर्ट ओके आजी सो अगे गाल करते हैं आजी सेकिंड नंबर ते है उडिसा दा प्रादीप पोर्ट तो प्रादीप जड़ा ते हिंटर लेड इडिया की है ये तेन स्टेटा नों सपोर्ट करते है उडिसा चतिस गड़ ते जार्खन पेर गाल करते हैं जी वाइजएग विशाखा पठनम पोर्ट आंधरा प्रदेश देवेच अगर आपा एस पोर्ट दी गाल करिए ता इडिया दा डिपेस्ट पोर अगर आपा पोर्ट बारे गाल करिए ता आउसो है शीप बिल्डिंग और शीप रिपेर इंडरस्ट्री भी अथी है आईरन ओर स्पेशली चतिस गड़ माइंस तो जपान पेज़न दे काम बांदा है इस पोर्ट मैगनीज पो और जड़ा है या स्पीशीज दे वूड करनाट का ये सारी अंदे हिंटर लेंड एगिया है विशाका बटनम पोर्ट दी डिपेस्ट पोर्ट ओफ इंडिया कोलकता पोर्ट ते एक चीज होर याद राख लेना जदो येंदे डेड़ सो साल दो यार वी देवेच पूरे होए सी उदो येंदा नाम चेंज करके रख साद मुखरजी पोर्ट तो कोलकता देवेच हो चीज भी नोट कर लेना पिरांदा जी गुजरात दा कांडला पोर्ट कांडला पोर्ट दा नाम जड़ा है वो पिछले ही साल रख्या गया सी दीन द्याल उपाधियाई पोर्ट तो ये भी तुसी याद रखना है एक साद मेटीरियल या जो भी उत्री या कारगों आंदे है ओ ऐसे पोर्ट तो ही आंदे है ताहां करके जड़ा हिंटरला पोर्ट जड़ा है वो कला सरव करते हैं नेक्स्टलह महाराष्ट्रा महाराष्ट्रात थे वेज तेन पोर्ट है पहलागा मुंबाई पोर्ट मुंबाई पोर्ट जिन्दे जिड़ा जिनुठ अगर अगाभ्ण कहिए ए इस बिगएस्ट पोर्ट ओफ दी झेज़ी शुरूँ हम दे हिंटरे लेंड एरिया हैं धा महाराश्ट्रा मद्या प्रदेश गुजरात यूपी एंड सम पार्ट्स ओफ राज्यस्तान फिर महाराश्ट्रा दी महाराश्ट्रा देवेच अगला पॉर्ट है नावाशेवा पॉर्ट जिन्नों की जवाहर लाद जवाहर लाद नेरू पोर्ट केड़ा है, वो अपा केन्या, यह बिल्ट केता है, केड़ा आइसलेंड है, नावा शेवा नाम दा आइसलेंड है, एलिफेंटा केव्स देखलों, ओके है जी, ते मेन परपस है, तो रिलीज दी प्रेशर ओफ मुंबई पोर्ट, लेकिन फेर भ जे एन पीटी ट्रस्ट दाही जा प्रसेंट देडा हिस्सा है गया, तो यह वर्किंग ओन लैंड लोड मोडल दे उपर इन्हों बनाया गया, प्राइवेट कंपनीज नाल मिलके, ठीक है, जी, तो महराष्ट्रा देए, तेन पोर्ट है जड़ें मेजर पोर्ट दी कैटेग आइरन ओर एथो मेली किता है ते हिंटर लैंड है, गोवा, करनाटका, सदरन, महराष्ट्रा, ठीक है, जी, तो यह चीज होगी, देन करनाटका दा है, न्यू मेंगलोर पोर्ट, जो ए नोर्थ गुरुपुरा रिवर देवेच है, इंपोर्टेंस की ए थे, कि आइरन ओर एक्सपोर्ट होंदा है, नाल नाले फर्टिलाइजर, पेट्रोलियम पड़क्स, कॉफी, वूड एनना सारा नो भी यह हैंडल करते है, यह मेंली यहन्दा हिंटर लैंड एरिया करनाटका ही है, फिर गाल करते है केरल दी, केरल दा मेन पोर्ट है कोची पोर्ट, सो कोची पोर्ट जिते है रिसेंट दे वेचे, वैसे में थोनों एक कोची पोर्ट न्यूज दे वेसीगा, क्योंकि पीया मोदी जी तमिल नाडू ते केरल दी विजिट दे वेसीगे, ऐसे हफ़ते, तो उनने काफी सारी जिग्या, नमिया जिड़े इनोग्रेशन्स है गी सो जिड़ा एंदे बारे दिखे हो है नेच्रल हार्बर है, एक्सपोर्ट कर दे है, स्पीशीज दा, टी, कोफी एंदा सारा, ते केरला ते तमिल नाडू एंदा मीन हिंटर लेड एगिया, फिर गाल करने है तमिल नाडू थी महारास्ट्रा तरा तमिल नाडू दे वेच भ पूल नाडू दा सेकिंड पोर्ट एंदोर या कामराजार पोर्ट, एंदोर या कामराजार पोर्ट जड़ा है, फर्स्ट मेजर पोर्ट ओफ इंडिया है, जड़ा की Companies Act दे अंडर बनाया गया सी, 1956 जड़ा Companies Act है, ते एंदोर बनाया गया 1999 दे वेच, ते एक कोर्पोर्ट आप एक कहसा किया हैं कि सारे मेचर पोर्ट हजे ताक है सारे पोर्ट ट्रस्ट या उन दी अडर है, लेकिन पहला कोर्परेट मेजर पोर्ट सिए और पोर्ट है एंदोर या कामराजार पोर्ट, त era पोर्ट है तमिल नाडु देवेच तुति कोर सुति कोरीन देवेच निया कुमारी, रामानाथा, पुरम, ये सारे यंदे हिंटर लेंड एलियास है गिये, ये तिन है गिये तमिल नादू थे, ठीक है जी, तो ये सीगे जी, मेजर पोर्ट ओफ इंडिया, तो आई होब थामों 13 दे 13 मेजर पोर्ट दी जी डिटेल है, वो वधिया तरीके ना अपना कलादान प्रजेक्ट, नाओ आपज़केश्गेश्ग और आपा गळ करिए, तक कलादान प्रजेक्ट अगर आप पोर्ट दी गयाल कर रहेँ हैं, सब पोर्ट नाल ही एक डिलेटिड चीज है, जिरी बिल्कुल लिटेश्ड निगूस है, ताइम है फिले आपने ना वो तकता पल्टी दे वेच ए अंदाजा लगाया जारहा सिगा कि इंडिया दा जड़ा मयनमार नाल काफी सारे जड़े मेजर काम चाल रहे है जिना चो सब तो important है सित्वे पोर्ट दा काम सो देख्या जा रहा है सिगा कि शाय तो काम हले स्टाल हो जेगा रुख जाएगा लेकिन इंडिया दे फोरेंड अफेर मिनिस्टर डॉक्टर एस जया शंकर जी ने क्लियर किता है कि जड़ा सित्वे पोर्ट दा काम है अपना परपस की है परपस में अगली स्राइड दे एक पिक्चराइशन दे मादेमनाल दिखाऊंगा कि इंडिया दा जिड़ा नोर्थ इस्टर इस्टर इस जिड़ा पता है कि उननों डेवलप करन भी बहुत ज़्यादा जुरूरत है गी है ति उन्धी डेवलप्मेंट तो अगर आपढ़ डेवलप करना है तो इस वाद तो वाद जड़ा है उन्धा क्नेक्चन वदाना पूँगा चाहिए उप्र एक्सपोर्ट दी गाल होवे या किसे भी तरीके नाल जड़ा है उसे वाद तो वाद जड़ा है उननों में लैंड एरिया नाल जोड़न दी गा डुकेशन कारके यहां त्रीके ना जोड़ा गया है मेयन मार मिल के मेजा बतार है को कोटो पोट आ जोड़े जा रिया मीहन मार देपाद पूटी डिवलप्मेंट हो रही है एड़ा इंडिया ही जड़ा है मेज लेके कर वा रही है वो port है सित्वे port, तो आपा one by one पढ़ देया, जड़ी की नूँँ आपा अगली स्राइड देवे चे picture दे मात्यमना समझाँगे, चीज की है कलादान प्रजेक्ट की है, connects the eastern Indian sea port of Kolkata with सित्वे port in the Rakhim state of Myanmar, तो Myanmar दी जदो भी आपा गाल कर देया, या Rakhim state दी गाल कर देया तो अपने दिमाग देवे चांद है, रोहिंग्या क्राइसीज, रखीन स्टेट देवे ची एथनिकल क्लैशीज होए सीगे, जितों की रोहिंग्या देश नूँ ओठों दी पज़ा आके जड़ा है, वो बंगलादेश दे कोक्स बजार देवे चीपज आ जित्ता गया, ते उस मियनमार देवेच रखीन स्टेट देवेच एक सित्वे सीपोर्ट है, जिन्दा निर्मान और इंडिया दी हल्प देनाल मियनमार कर रहे है, होन एता होजेगा कोलकता टू सित्वे पोर्ट जड़ा वाटर दे, फिर अगर आप पगल कर देए, दी प्रजेक्ट विल लिंक सित्वे सीपोर्ट इन मियनमार टू प्लेटवा इन चिन स्टेट थ्रू दी कलादान रीवर, बोट प्रोजेक्ट ए बोट रूट होजेगा, एस बारे भी अपगल कर दिया, देन दी प्रोजेक्ट विल कॉनेक्ट दी प्लेटवा बाइ रोड टू दी मिजोरम, सो उन्हें पता लगा देनें है, पता लगावाँगे अपाँ एस पिक्चर तो, ठीक है जी? सो एस पिक्चर नोगर तुसी त्यांना समझो, तो एस पिक्चर देवेज देखो, जीवेज़ में आप उते लिख्या लिख्या सिगा, ओगी चीज़ आपा समय दिया, आ है कॉलकता दा पो जा रहे है मैन मार दे सित्वे तक थे की बना लिया एसे पोर्ट इडवल्पमेंट कर रहे है bez देवलपי में ट्र शना लोल यहां ऐसे उस्तोबाद जाएगा आपको गया सीर्फ फेर जाएगा बूर्ट्स रूरुट यह चोटे सी जड़े जानगे बोट दा रूट कह सकने हैं पैनू यह जाएगा कलादान रीवर तो हुंदा हो गया कितों तक पलेतवा तक पलेतवा तो बाद पलेतवा तो बाद जड़ा है यह जाएगा रोड दा रूट रोड रूट तो समान किते पहुंचेगा मिजोरम, मिजोरम किन्दा पार्ट है इंडिया, सो ए इंडिया दी स्टेट है देखो कलकत्ता तो मिजोरम तक समान पुंचाना अगर एही चीज अपना उपर ले पासो दी करिए तो सारा पहला वेस्ट बेंगोल फिर सारा असम कवर होएगा फिर असम तो बाद उदर मनीपूर तो होंदे होए एदरों आपना अंदर वढ़ांगे मिजोरम दे बहुत ही लबा हो जड़ा रूट है वो पेंदा है तो स्पेशली पेंदा भी किन्दे ते है रोड रूट ही पेंदा है सिरफ ते सिरफ हो ठीक है हले रेलवे रूट भी होना होते जड़ा जादा डेवलाप नहीं हो पाया तो अधरों आपनों स्मूंदर दा रूट सिद्धा पेंदा है लेकिन होदे चापनों मेन हेल्प किन्दी लेनी पेंदी है मेनमार दी क्योंकि आज सारा एरिया मेनमार चोंब के ट पेंदा आफ़िय और ओ ॶित्वे पोट दा प्रोजेक्ट मेन बेनिट इंडिया नूहीं है इंडिया नूहीं यह बेनिफिट जड़ों है यह जड़ा development है वो आप दिया इस्टरन स्टेट्स तो नोर्थ इस्टरन स्टेट्स तक जड़ा है वो प्रोपर तरीके नाल पुंचा सकते है सो मैं तुम पूरी कोशिश केती है यह पिक्चराइज करके सारी चीज़नों समझान दी आई होप तुम्हें सारी चीज़ पता लगी होई थी फिर गाल करते हैं जी ट्याइनवैन वन तो ट्याइनवैन वन पार गाल करिए ता ट्याइनवैन वन चाइनीज प्रोब है जेड़ा की मार्स दे ओर्बीट दे वेच एंटर कर गया ते यह जड़ा है मई दे वेच लैंड करन दी कोशिश करेगा ते रोकेड के डायर ने यूज किता है रोकेड यूज किता है लोंग मार्च 5 रोकेड ये ता गाल होगी सिरफ ट्याइनवैन वन दी अगर अपा ऐस वीक दी गाल करिए या पिछले 10 दिना दी गाल करिए ता ए पिछले 10 दिन जड़े है मार्स जुलाइग जड़ा 2020 देवेच जड़ा नने आपदा जड़ा सैटलाइट पेज जड़ा सिगा या जड़ा आपदा जड़ा प्रोब पेज जड़ा सिगा ओप्रोब जड़ा है ओँ मार्स दे ओर्बिट देवेच एंटर कर गया होप यह मैं UAE दी गल कर रहा है ति ओंदा न्यूज देवेच आया जी चाइना चाइना न्यूज देवेच ताया एथि अगर मैं थोड़ा जड़ा दाज़ा यूए ए करन नाल किन्वी गलोबल कंट्री बनी सी फिफ्ट गलोबल कंट्री बनी सी गी फर्स्ट अरेभी कंट्री बनी सी ते सेकिड कंट्री आफ्टर इ सबस्क करेज़ करेगा वर ado को अज मार्ण से और्बिट डील और काeger लेकिन अनिओंधा पर्पस जपते कर गया तो सब्लस्स, करने ओक्याजी sot वाईदे वेचो लेंड करेगा लोंग मार्ज फ़ाएग ल degree धनाम है एोगे चाहिना दी गर फेर ढवर थर्ड गर कर दिया थर्ड आया यूवेस S दा प्रो जब अब नाब सब्तों वढ़ी न्यूज है मार्स अपर ट्राइब कर चुके एक उपर लेंड करक्डू करक्या है यू एसी दा पर लेंड कर चुके है ते तकरीबन दो साल मार्स दे उपर रहेगा ते ओथे मिट्टी दे सेंपल है उन्हें नू एक जगांते इक अठा करकी आएगा लेकिन ही आएगा लिजान वास्ते यूएस से जड़ा है नासा एक होर पे जगा प्रोब है जड़ा उस मिट्टी दे सेंपल नू निच्चे लेकि आएगा ते ओथे देख्या जाएगा कि एथे जड़ा है कि जीवन जड़ा है उन्दी उपस्तिती ऐस तो पहला कदे सीगी या आनवले टाइम दे वेच हो सकती है या नहीं हो सकती अगर आपा जिंदगी दी उपस्तिती दी उंगाल करिए ता आपा उगें देख्या है कि आपने वर के बंदे या उठे एलियन है या नहीं है जिंदगी दी उपस्तिती किमें देख्या है लाइफ किमें देख्या है कि ओथे छोटे-छोटे जी मैं प्रिजीवी हन दे एया हुँदे चोटे-चोटे ओव माईVIS कहा है कि ऑगियान खदे सीग दिवेच हो पाएगी या नहीं हो पाएगी यह देखना है कि अधने मिट्टी दे सैंपल होंगे या दोग सारे साल यह कुछ आसल या कुछ प्रसेस्स होन गया जिन्दे आलों अक्सीजन बनेगा या पानि दी होखोज होएगी लाइप जीम्हें हो सकतें एददान जेडिया सारी आप खोज है एक कर रहे है एक different different प्रोग जिना बरे आपा गल करते है ठीक है जी परदर गल करते हैं जी एस वीग दिया appointments के लिए major appointments के लिए major appointments रिए major appointments रिए जी सब तो पहला आगर आपा गल करिए मनीपूर हाई कोड़ नवे चीफ जस्टीस जड़े की जड़े की है जस्टीस पीवी संजयक मारे रिजाइन कंड़े रिजाइन के सिगा इतली दे नमे पीम बने है Mario Draghi इतली दे वेच रहेगा इतली दी डेवलपमेंट दे वेच फिर टाटा मोटर से नमे MDN CEO बने है Mark Listo Sella जड़े है वो टाटा मोटर से नमे Managing Director and CEO बने है फिर अगर आपा International Solar Alliance ISA दी गाल करिये ता ISA दे नमे Director General बने है अजे माथूर ISA जिन्दी चेयर है इडिया कलों ते को चेयर है फ्रांस ज़े दोनाने मिलके ही एलाइन्स जड़ा है वो बनाया सीगा तो यंदे जड़े करंट Director General है उन्दा नाम है अजे माथूर फिर गाल करिये जी ए मैं तो नुदासी देता पुंडुचेरी दे Governor बारे की किरन बेदी जीनू ओना दी पोस्ट तो President of India ने remove किता है फिर Congo Congo जड़ी country है जिन्दी कैप्टल है किम शाषा किम शाषा तो किम शाषा या Congo दे जड़े नमे प्राइम मिनिस्टर बने है जीन माइकल सैमा लुकोंडे क्या है एंगे जड़े है एक कोंगो दे नमे PM बने है फिर अगर आपा सियर टायर्स दी गाल करिये ता सियर टायर्स दे अमने नमे अगर तुसी देखो अगर तुसी बाभू बली मूवी देखी है तो अंदे वे जड़े बलाल दे विया विलन दा एक तर्मादा पकाय सकने हैं किरदार एंदा नहीं निपाया सिगा तो ए जड़े है सियर टायर्स दे ब्रैंड अबैस्टर बनी है तो ए सिगा दोस्तों हु तक दा जड़ा है अपां हाफ कोशन आपकार चुके हैं लेक्चर दा कि पूरे हफते दे जड़े है ओ मेन मेन अगर आपका गाल करिये ता बर्निंग इशूस की रहे या मोस्ट इंपोर्टन निउस की रहे या पूरे वीक दिया निउस दा देखो दोस्तों होल भी बहुत स पूरा ओवर्व्यू दे देगा कि पूरे हफते देवेच की की होया क्योंकि होन जड़े आपका अगले 20 कोशन करांगे ओ एनना ना रलेक्चर देवेच तो हमनों काफी हद तक आईडिया होजेगा कि एस पूरे एक हफते देवेच की की चीजा होई है ये तुसी पहलना ही पढ़े होएगा निउस्पीपर चो पढ़े होएगा एप्र पढ़े होईगा उन्दे इतो नों बहुत ज़ादा बेनिफिट होएगा क्योंकि ये सारी चीजा तुसी पूछ सत्तर स्ती प्रसेंट चीजां जरूर तुसी उन देवेच ओलरी पाड़ चुके होंगे ठीक है जी चलो फिर होना पकाल कर दिया जी most important questions of the week related to journal awareness जिनना ने भी लगातार जड़ा current affair नों follow किता है किसे नों भी चाहिए में नों follow किता है या किसे नों भी follow किता है तुसी आनवाले time देवेच एक्जाम देवेच तुसी बैठ चुके हों ते examiner थोड़े तो जड़ा है एक question पुछा जा रहे है थोड़े तो तुसी आप देखलो आदा copy pen रखो एक तो लेके वी ता गिलती लिखो मेरे answer देन तो पहला तुसी option आप दा होथे लिखो ते बाच देखो कि कि तुसी जड़ा है वो as week देवेच अगर 20 question थोड़े तो पुछे गए है ता तुसी किन एक परसेंट उन्दे वीचो सही कर पाने हो I hope तुसी 100% सही कर पाऊंगे पहला question जड़ा है वो थोड़ी स्क्रीन ते एरिया Which country has planned to construct world's biggest offshore wind farm by the year 2050 So KD country है वर्ड दी जड़ी की 2015 तक वर्ड दा सबतो वड़ा offshore wind farm जड़ा है वो construct करन जारी है A. Denmark B. South Korea C. Australia D. Medagascar 10 सोजी शाबश Denmark, South Korea, Australia या Medagascar So की answer आएगा जी एंदा 5, 4, 3, 2, 1 The right answer is South Korea South Korea is the right answer अगर आपा गाल करिए एंदी ता South Korea जड़ा है एक wind energy वास्ते जड़ा है एक offshore फॉर्म जड़ा है वो लगा रहे है जिन जड़ा की 2005 तक जड़ा है वो बांजेगा एस टाम अगर आपा गाल करिए कि अगर इह biggest बना रहे है तो उस तो काटवाला केड़ है तो उस तो काटवाला जड़ा है वो UK कलो है United Kingdom कलो एस टाम जड़ा है वो वर्ड दा biggest offshore wind farm है गए जिननों की 2005 देवेचक ओवर्टेक कर जगा South Korea दा offshore wind farm अगर आपा बाकी गल करिए तो डेनमार्क भी ऐसे दरान ये की देवेचक होंकि डेनमार्क पहली कंट्री बने आए जिनने एक artificial energy island create किते है artificial energy island जो ए ऐस तरान दा Ireland होएगा कि जड़ा की पूरे दे पूरे जड़ा डेनमार्क है वो उस डेनमार्क दी पूरे दे पूरे जड़ी energy need है उन्हों पूरी कर सकूगा ठीक है जी Medagaskar was also in news Medagaskar टान येज़ देवेच है क्योंकि word दा words smallest reptile word smallest reptile जड़ा है वो Medagaskar दे जंगला जो लब्बया जिंदी केड़ी length है वो तकरीबन सिरफ ही अद्दा इंच दे ब्राबर है word smallest reptile ये मिलिया जी Medagaskar second question which of the following state or union territory has launched bagger free campaign so एना चो केड़ी state या union territory है जिनने bagger free campaign नो launch किता है जो भिक्षू मोक्त जड़ा campaign है उननों launch करन वाला राजिया या union territory केड़ा बनिया है राजस्थान, उत्तरपरदेश, जमू एंड कश्मीर या देली केड़ा बनिया जी पहला state जड़ा या लिसेंट दे बेच भिक्षू free campaign जड़ा है वो एना चो किनने launch किता है पड़ा फड़ा दसो जी केड़ी state है राजस्थान है उत्तरपरदेश है जमू कश्मीर है या देली है यह दा सही आंसर है दोस्तों सही आंसर है ए राजस्थान राजस्थान ने जिड़ा एना दा जिड़े एना दे CM है उना दी एक स्कीम एना ने थोड़ा ताइम पहला लोज किती सी भोर भोर दा मतलब होंद है स्वेर नमी स्वेर सो भोर की है भिख्षू ओर्येंटेशन एंड रिहाबिलिटेशन प्रोग्राम उन्दे तहत एना ने राजस्थान स्कील एंड लिवली हूद डेवलापमेंट कार्पोरेशन प्लस सैपन इंस्टिटूट सैपन इंस्टिटूट ओफ इंजिनियरिंग एंड मेनेजमेंट ठीक है जी उन्दे नाल मिलके एक कैमपेइन जड़ा है एक लॉंच किता है अपा लास्ट टाइम जी तो स्टेट सी न्यूज कितियां सीगियां उन्दे वेच भी आपा किता जी सो कोश्चन बने है कि बैगर फ्री कैमपेइन ना चो किन्ने लॉंच किता है आंसर विल भी राजस्तान उत्तर प्रदेश दी गाल करिए तो उत्तर प्रदेश काफी कारन करके न्यूज दे वेच है उत्तर प्रदेश दे वेच अगर आपा टैबलियू दी गाल करिए तो उत्तर प्रदेश जड़ा टैबलियू सीगा राम मंदिर दा 26 जनवरी दी डे प्रेट दे वेच उन्दे बेस्ट टेबली हुआ है ठीक है जी उत्तर प्रदेश ने चोवी जन्वरी नूँ जड़ा है आपदा स्टेट हुड डे मनाया सीगा ओसकार के न्यूस दे वेच है फिर अगर आपा उस्तो बाद अगर आपा गल करिए उत्तर प्रदेश ने जड़े कंपिटेटिव एक्जाम सी त्यारी करन वाले स्टूरेंट्स है उनना आसते अभी उद्य अभी उद्य जड़ा पोर्टल है ओ या अभी उद्य जड़ी स्कीम है ओ लॉंच किती है फ्री ओफ कोस्ट कोचिंग देन वासते फिर अगर आप जड़ी अपा इंडियन जुडिशली रिपोर्ट सेगी इं जमुएन कश्मीर जमुएन कश्मीर न्यूज देवेच है क्र Yapma हन कश्मीर और नेन्चनल आईस होईकी चेंपियंशिप जन्वरी देवेच होई गुलमरग देवेच ही एक ski resort है ski resort ski resort दे वेचे 100 feet 100 feet जड़ा उंचा एक national flag दी जड़ी है military ने एक अधारशिला रखी है जिते यह थे बनाया जाएगा ठीक है तांकर के जमो कश्मीर नियूज दे वेचे क्योंकि सेहत सकीम सेहत जड़ी स्कीम है प्रधान मंत्री जन अरोगय योजना सेहत सकीम वह किस पासे स्विच्ट किता जावे, इ वहीकल साले पास ही, इ वहीकल। सो स्की रिजोट, आई, हो तो नों सारा दिख रहे हैं हुने, हाँ, स्की रिजोट करता के सुम दिखी तर uniqu दिकाल oso ये विकल्स ये विकल्स करके ये न्यूस देवेच है क्योंकि अनने तक्रीबन 150 लाक रूपीज जड़ा डेट लाखर पे तक्रीबन सबसीड़ी दे रहे हैं उनना विकल्स दे उपर ते अननने टार्गेट लिता है कि 2004 तक 2004 तक जो जो वहन रिजिस्ट्रेशन लई आनगे उनना चो 55 परसेंट जड़े विकल्स होने चाहिए ये टार्गेट लिता है देली ने तेली वाजिन न्यूस देट्स वाई नेस्ट कोश्टन वीच ओफ दी फॉलोईंग एप इस पोपुलराइजिंग इन इंडिया एज एक कोलोन ओफ ट्वीटर एप दसो जी ये था बड़ा ज्यादा नियूस देवेच चाल रहे है काफी तुसी जरूर एस पारे सुनेया होईगा तो एनना चो केड़ी एप है ज एड़ी एप दा एंदा प्रोपर आंसर की आएगा ट्वीटर एप दा कोलोन जड़ा की इंडिया देवेच काफी जड़ा है वो पॉपुलर हो रहे है तो 5,4,3,2,1 एड़ी राइट आंसर इस कू एप तुसी काफी सारे ट्वीट देखे होंगे प्यूश गोयल जी ने ट् एक कोलोन एप है जिड़ी की एक मिस्टर म्यंक है गया है मिस्टर राधा क्रिशन है उन्हाने मिलके बनाई है तो एन नुझ जड़ा है एक ट्वीटर दी जगाते यूज किता जा रहे है एंदेच की किया जा रहे है कि आप जड़े आप दे विचार है ओ इंडिया इंडिया ने दितते है आतम निरबर एप अवोर्ड एनना अवोर्ड दे वेच अगर आपा गल करिये सो कोश्चन आ सकते है तो क्योंकि अगर आपा PCS फ्री पेपर दी गल करिये ता काफी सारी यां गवर्मेंट निया जिए जिड़ी आ स्कीन से या गवर्मेंट की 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 का अगर आपा संदेश दी गल रही है उससे तरीके नाल चीड़ा सारा कुछ आया आतम निरबर एप अवोर्ड दितता गया पहला अवोर्ड फर्स्ट प्राइस अंदे तीट लागया चिंगारी चिंगारी जेड़ी एप है चिंगारी चिंगारी एप इस दी कोलोन ओ टिक टो टिक टोक बैन किता सी इडिया देवेच है तो ओ टिक टोक दा एक जड़ा है कोलोन उन्दा नाम है चिंगारी और कुट बारे था पता ही है और कुट ता बांध हो गया है तो अगर आपा संदेश दी काल करिए तो संदेश जड़ा है नेशनल इंफ्रोमेटिक सेंटर टो संदेश एप उन्हाने लांच किती है जिन्नों की संदेश अपनों भी किन्दा एक अल्टरेनेट बने जा रहे है वाट सैप दा ठीक है, जी सो ए है संदेश एप तो ये सारिया एप्स बारे भी तुसी निगा रहनी है Next Howzit Pandensi app has recently selected which player as its brand ambassador So Howzit Pandensi app टीड़ी है उनने recent दे वेज केड़े प्लेएर नो आपदा brand ambassador चुनिया है So advocate app नों पता ही है जिमें dream 11 है या Jewelby helps काफी हे गिया है ONथे बेच एक app हो रहे है Howzit की ओ सुरेश रहना हागी है या युवराज सिंग, हर बजन सिंग या रवींदर जड़े जा तो हाउजएड फेंटेंसी एप ने एनना प्लेयरां चोंग केड़े प्लेयर नूं आपदा ब्रेंड अमेस्टर चुने है तो इन्दा सही जवाब है दोस्तो युवराज सिंग युवराज सिंग जी नूं ओना ने आपदा ब्रेंड अमेस्टर चुने है हाउजएड फेंडेंसी है नेक्स्ट है जी एस पर अनॉंस्मेंट मेड बाई इंटरनेशनल क्रिकेट कांसिल एस इट्स ग्लोबल पार्टनर तिल येर 2023 2023 तक ICC दा कौन ग्लोबल पार्टनर बनके रहेगा जिड़ा की रिसेंट दे वेच एनॉंस किता है ICC ने खुद A. बाई जूस B. वाइट हैड जूनियर C. विदान्तू D. वीवो वीवो की जड़ा IPL दा दुबारा ब्रेंड अमेस्टर बनके रहेगा जिड़ा जूनियर जूनियर या बाई जूस कौन है जिड़ा ग्लोबल पार्टनर बनके रहेगा ICC दा 2003 तक तो एन्दा सही जवाब है दोस्तो बाई जूस बाई जूस जड़ा है उन 2003 तक ग्लोबल पार्टनर बनके रहेगा International Cricket Council दा जिड़ा है दुबाई देवेच ICC दा बाई जूस दा नी ICC दा हेड़कवाटर है बाई जूस देवेच नेक्स्ट ICC दा हेड़कवाटर है दुबाई देवेच बाई जूस देवेच नी Which of the following country has become fastest country to reach 6 million vaccination for preventing spread of COVID-19 तो एना चो केड़ी country है जिड़ी fastest बनी है 6 million TK का करन तक पहुंचन वाली 6 million मनलब 6 lakh TK जिड़े है जिड़ी country ने सब तो जल्दी लगाए है A USA, B UK, C India या D Japan तो कौन बने है जी USA बने है सब तो fast United Kingdom या India या Japan कौन बने है एन्दा सही जवाब एन्दा सही जवाब आएगा फ्रेंड्स इंडिया इंडिया जड़ा है इंडिया ने 20 या आपा चुनों मैं तो पहना दसना USA ने लगाए है 46 days देवेच ठीक है जी 7 lakh injection 6 million मनलब 6 lakh UK ने लगाए 26 days देवेच तो इंडिया ने 24 days देवेच वैसे तो अगर आपा आज दी गल करिए उन तक दी गल करिए तो इंडिया एक क्रोड इंजेक्शन पूरे कर चुके है ठीक है लेकिन 60 लगते जदो आपा गल किती सी की तो 60 लगते 24 days देवेच इंडिया ने पूरे कर ले सी के तो जपान नहीं हजी ऐस वीक शुरुआत किती है इंजेक्शन थी ठीक है जी सो ये तुसी तुसी त्यांच रपना है नेक्स्ट है जी इन वीच ओफ दी फॉलोइंग स्टेट काला घोडा आर्ट्स फेस्टिवल वाज ओर्गिनाइज रिसेंट्ट्ली तो काला घोडा कला फेस्टिवल जड़ा है एनना चो केडी स्टेट देवेच ओर्गिनाइज होया हर्याना देवेच उत्राखंड मनीपूर या महराष्ट्रा केडी जगा होया जी काला घोडा आर्ट्स फेस्टिवल हाँ जी 5,4,3,2,1 and the right answer is महराष्ट्रा महराष्ट्रा दे मुंबई देवेच एक जगा दा नाम भी है काला घोडा सो आर्ट्स फेस्टिवल हर साल महराष्ट्रा देवेच जड़ा ये आर्ट्स फेस्टिवल है ये मनाया है अगर अपा हर साल दी गल कर रहे हैं ता हर्याना जड़ा है हर्याना देवेच गीता महोत्सव होंदे है गीता महोत्सव कुरक्षेत्रा देवेच तो अगर गीता महोत्सव उच्छा जावे तो हर्याना अंसर आएगा उत्रा खंड देवेच एक हर्वेस्ट फेस्टिवल होंदे है फूल देई फेस्टिवल फूल देई फे चैरी ब्लोसम माव फेस्टिवल चैरी ब्लोसम माव फेस्टिवल ए मनी पूर दे बेचे ओर्गिनाइज केता लिया नेक्स्ट रिगशा लिग केता हैं कि अन्दा बारे आपा गल्वी किती सी की लास्ट लेक्चर लास्ट संडे प्लेयर जिनना नू पहली बरी ICC Player of the Month क्योंकि जनवरी 2021 जी पहली बरी देना सीगा ता एनना नू मिले है कौन है गिया है इशान शर्मा, विराट कोली, रिशब पंथ या स्टीव स्मीथ कौन बने है जी ICC Player of the Month for January 2021 तो इंडिया दे विकट के पर बैस्मैन रिशब पंथ जड़े है क्योंकि जनवरी दे वेच इडिया उस्टेडिया सीरीज होरी सी जड़ी सीरीज इडिया ने ओना दो एकनाल हराई वोना चो काफी एक स्तानवे रन दी पारी दे लास्ट बै दे वेच 89 नोट आउट दी पारी जड़ी है वो रिशब पंथ ने खेली ते काफी बटा योगदान रिया इडिया दी जित दे वेच तो रिशब पंथ जड़े है वो प्लेयर ओफ दी मन्थ बने ICC दे अगर आपा इशांद शर्मा जी दी गाल करिए ता इशांद शर्मा इंडिया दी तरफों टेस्ट क्रिकेट दे वेच छे में प्लेयर बने आए ते तीसरे प्लेयर फास्ट बोलर बने आए जिननाने 300 वि प्लेयर दे वेच तीसरी बारी ये ट्रोफी जड़ी है वो आप दे नाम किती है नेक्स्ट गल करते हैं जी विच ओफ दी फॉलोईंग कंट्रीज विल सेंक्शन में मार ड्यू टू इट्स कूप सो में मार दे वेच जड़ी तक्ता पल्टी होई है उन्दे गार कि एनना च अगले दास दिना दे वेच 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 अगर आप दा वापस लोगतंतर जड़ा है ओ दुबारा तो इंस्टॉल नहीं किता या दुबारा तो जड़ा है उन्दा प्रोपर मेंटेन नहीं किता ता असी अंदे ते एनना दे उपर पूरे तरा जड़े सैंक्शन लगाँगे योजड़े सैंक्शन है ओ भी अद्दा दे सैंक्शन लगाँगे जो सैंक्शन एनना ने इरान ते नोर्थ कोरिया ंपर लगा रही है ठीक है जिस उद्दा दे सैंक्शन जड़े है ओ उए से लगाँगा जा रहे है न्यूज़िलेंड दी पि-म जे सिंदा अरडन जी ने उनना ने भी एकल कही है कि असी मियनमार दे नाल सारे दे सारे मिल्टरी ते पॉलिटिकल जिड़े टाइज है गया है ओ टाइज असी खतम कर रहे हैं तो एनादा सही अंसर है यूएस से भी है ते न्यूजिलेंड भी है अफगानिस्तान वाजी न्यूस क्योंकि इडिया ने अफगानिस्तान दे वेच एक डैम बना रहे है जिनना नाम है शतूत डैम इडिया अफगानिस्तान दे वेच तूत डैम बना रहे है तो पूरी होएगी यह उत्थे इडिया द्वारा बनाया गया सेकिंड डैम है पहला डैम सी गा इंडिया अफगानिस्तान फ्रेंडिशि पर फेबरी 2021 यह ता जड़ो ऐसी लेक्चर ची आपा गाल किता है स्टार्ट ही आप एथो किता सिगा एंदा सही जवाब है आठ फर्वरी 2021 जदो की इंटरनेशनल जड़ा मिर्गी दिवस है ओ उब्जरव किता गया एथी अगर आपा गाल करिए ता फेबररी फोर फेबररी और की हुंदा जी इंटरनेशनल कैंसर दे रूप दे वेच अब्जरव किता है अंदा है फेबररी 6 दी गाल करिए ता इंटरनेशनल डे ओफ टोल्रेंस अगेंस्ट फीमेल जनितल म्यूटिलेशन यह जड़ा है फेबररी 6 नो अब्जरव किता है ते फेबररी 10 आपा आज जी गाल किती है घड़ा की वर्ड पल्सीज दे रूप दे वेच अब्जरव किता है तो एंदा सही जवाब है जी फेबररी 8 वीच ओफ दी फोलोईंग एक्ससाइस टुक प्लेस इन इंडियन ओशियन डीजन एनना चो केड़ी एक्ससाइस है जी हिंद मासागर एरिया दे इंडियन ओशियन डीजन दे वेचे हैपन होई तो चार एक्ससाइस ही रिसेंट दे वेचे किडिया है ओ हैपन होई है एक्ससाइज जवाब आएगा तो तुसी दस नहीं जी तो एंदा जवाब दस ओफटाफट A B C D mostly student जी है confused होँगे A ते D दे वेच तो सई जवाब है जी यंदा D TROPEX TROPEX की है Theater, River, Readiness and Operational Exercise TROPEX जड़ा इंडियन नहीं नहीं किता आप दी जड़ी offensive as well as defensive टेखनीक नूँ जड़ा है वो वेलिडेट करन लई चेक करन लई, TROPEX जड़ी exercise है वो recent दे वेच Indian Ocean recent दे वेच एग्जीक्यूट किती गई अगर आपा MFACS दी गऴ करिए ता MFACS exercise जड़ी है वो इंडिया दी ट्राइ सर्विस exercise है जड़ी ANC दे वेच होई, ANC की है अंडमान एंड निकोबार कमांड, अंडमान एंड निकोबार is the only command in India which is ट्राइ सर्विस कमांड, इंडिया दी है जड़ी तिन्नों कमांड से अगर आपा Navy दी गऴ करिए, Air Force दी गऴ करिए या Army दी गऴ करिए, तिन्ना दी मिला के जड़ी कमांड है गी है अंडमान एंड निकोबार दे वेच, ति ओथे ही MFACS exercise होया, ति कवच exercise भी अंदा एक पार्ट सीगा, कवच exercise, ओके है जी, फिर अगर आपा desert night दी पूर दे वेच, फिर अगर आपा काल करिए, यूद अब्यास दी, यूद अब्यास होई, इंडिया प्लस US दी exercise, ति ए वी राजस्थान दे, जड़ा महाजन रेंज है, बिकानेर दे वेच, ए वी राजस्थान दे वेच, जड़ी है, एक्जिक्यूट किती गई, ये बिलक इंडिया दी तक्रीबन 7500 किलोमेटर दी जड़ी कोस्टल लाइन है, उन्हों सारी नू सिक्योर करनवास दे, उस तो पहला अगर आपा का चलिये, तो उस तो पहला होई सी माला बार exercise, जड़ी की इंडिया, यूएस, जपान ते उस्टेलिया दे विचकार होई, ओकी है जी नेक्स्ट, which of the following state has appointed हीमादास as DSP, सो हीमादास नू केड़ी state ने DSP दी उपादी दिती है, असम, गुजरात, करनाटका या महरास्टरा, सो हीमादास, हीमादास जड़े की 20 years old इंडियान स्प्रिंटर है गया है, धावक है गया है, ठीक है जी, सो उन्हाना दे नाम ते काफ धिंग एक्स्ट्रेस, ठीक है जी, सो धिंग जड़ी जगां है गी है, असम दे वेच है, सो वेसी गाला है नू, असम ने जड़ा है, वो DSP दी उपादी नाल नवाज जया है, असम, ओक है जी, सो असम is in news because of हीमादास, to be appointed as DSP, स्टर, next, Who has won the wildlife photographer of the year 2021? So, एनना चों, केड़े परसन ने wildlife photographer of the year दा अवोर्ड जित्या, 2021 दा, A. Shinjo Ape, B. SP Bala Subramanian, C. Sian Connery, या D. Robert Irwin, इनना ने जड़ा है, वो wildlife photographer of the year दा अवोर्ड जित्या, सो फटा-फट अंसर देओ, एन्दा A, B, C, D, की जवाब आएगा, एन्दा सही जवाब आएगा, दोस्तो, D. Robert Irwin, जिनना ने Australian bush fire जड़ी होई सी, अस्टेरिया देवे, जंगला देवे जड़ी आक लगी सी, उन्ना तो ड्रोन दे द्वारा उन्ना तो एक जड़ी फोटो किची, ओस फोटो नू वाइड लाइफ फोटो ओफ दी इयर दा वोर्ड मिलिया, तो Robert Irwin जिननू वाइड लाइफ फोटोग्राफर ओफ दी इयर द दित्ता सीगा, तो 26 जनवरी देवे जड़ी एनाउस्मेंट हो दिया है, वो देवे जनना नू पदम विभूशन दा अवोर्ड इंडिया द्वारा दित्ता गया है, पदम विभूशन, तो अगर आपा SP बाला सुब्रमनेंजी दी गल करिए, बहुती विख्यात इस सिंगर सीगे, ठीक है जी, जनना दा पिछे दिहांत होया सीगा, तो एनना नूवी पदम विभूशन दा अवोर्ड दित्ता गया है, ठीक है, एस साल, तो सीन कौनरी दी अगर आपा गल करिए, तो अगर तो सी होलीवूड मूवी देखते हो, तो उननू पता होईगा, ये पहले ज जेम्स पॉन्ड, जेड़ा फर्स्ट आया सीगा, उन्दे जे ये जेम्स पॉन्ड बने सीगे, ठीक है, जेम्स पॉन्ड फर्स्ट देवेच, ते अनना दा नब्बे साल दी उमर देवेचे, रीसेंट देवेचे धिहांत होया है, तो सीन कौनरी, नेक्स्ट है जी, वीच ओ जेड़ेचे लिए डिपार्टमेंट ओफ प्रमोशन ओफ इंडरस्ट्री एन इंटर्नल ट्रेड, बिपाइएट या फेडरेशन ओफ इंडियन चेम्बर ओफ कमर्स एंड इंडरस्ट्री, फिक्की या अर्नेस्ट आं यंग, या इंटल, सो यांदा सही जवाब है जी, अर अर्नेस्ट आं यंग, सो मैरी टाइम इंडिया समीड 2021 जिद्धा पोस्टर रिलीज होया, ते ए गया गया कि दो मार्च नू, पी एम मोधी जड़े है, वह इना नू इनोग्रेट करंगे, सो एस जड़ा नोलेज पार्टनर है, ओ है अर्नेस्ट आं यंग, ते जड़ा जड़ा या चो था, तो इंडिया मैरी टाइम समीड दे पोस्टर रिलीज दे नाल ही, जड़ा है, उससे देनी एक न्यू सीगी, कि इंडिया ट्वाइफ एर दी जड़ा पोस्टर रिलीजिंग हो किती गई है, इंडिया ट्वाइफ एर लगाया जाएगा, 27 मार्च तो ले स्पेशली अगर आपां गल करिये, पिया मोधी जी दी मन की बाद दी, 2020 लिवेच तकरीबन गल है जून जुलाई दी, उदो भी एरना ने इंडिया ट्वाइफ दी गल किती सीगी, कि इंडिया ट्वाइफ है, उनना नू वर्ड वाइफ लिजान दी बहुँ ज़्यादा ज चंबल डेकोईट्स, चंबल दे डाकू, स्पेशली अगर आपां फूलन देवी या मिस्टर गुर्जर दी गाल करिये, ता चंबल दे डाकूँआ ने डिफरेंट डिफरेंट चीजाओं यूज कर दे सीगे, उनना ते एक पुलिस मुजियूम लगाया जारी है, केड़ी स् चंबल दे डाकूँआ जारी है, मद्या परदेश अगर आपां पुलिस दी गाल कर रहे है, ता राजस्थान दी पुलिस अकेडमी, फिर चाहिए ओ आप ओफिसर रेंक दी होवे, चाहिए ओ कॉंस्टेबल रेंक दी होवे, चिड़ी किशन गड़ दे वेच हैगी है, ओ पुलिस अकेडमी राजस्थान दी फर्ष ते जड़ी है, टोप दे, आईसी एवी, न्यूस दे वेच है, ते महराष्ट्रा दी गाल कर रहे है, ता इंडिया जूरिश दी रिपोर्ट जिन दे वेच आपा गाल किती सी कि यूपी जड़ा है, ओ बोटम ते आया सी गा, ता म प्लावर होंदा है, मेरी गोर्ड फ्लावर, ओन दी एक नमी वराइटी अर्क शूब जड़ी है, ओ रिसेंड दे वेच न्यूस दे वेच रही, एक केड़ी स्टेट दे वेच मिली सी, करनाटका, गुजराद, केरल या तमिलनाडू, इतो मिली जी मेरी गोर्ड फ्लावर द ओनना दे साइंटिस्ट नू ए नमी जड़ी वराइटी है, ओननने जड़ी फाइंड आउट किती है, जिन्दे तहित एक या गया है कि अगर फुल मोसम दी वज़ानाल खराब भी होंदा है, तो ओस फोल्ड नू फार्मेसूटिकल एरिया दे वेच जड़ा यूस है, ओ कित लाइव एक्षन कैटेगरी दे वेच ओसकर 2021 लई इंडिया दी तरफों केड़ी शोर्ट मुवी जड़ी है, ओ शोर्ट लिस्ट किती ही है, शोर्ट मुवी शोर्ट लिस्ट है ना, चलो वजिएच गलबान गी, ए अ, ए सिजोव, बी बिट्टू, सी सीक्रेट्स ओफ सनोली या डीप तमाशा, केड़ी मुवी है जी, जिन्नों ओसकर 2021 लई शोर्ट लिस्ट किता गया है, लाइव एक्षन कैटेगरी दे वेच, सो सही जवाब है जी, बिट्टू, बिट्टू मुवी जड़ी है, उन्नों शोर्ट लिस्ट किता गया है, लाइव एक्षन कैटेगरी वेच विच ओव दी फॉलोइन स्टेट और यूनियन टेरिटरी ओफ इंडिया हैस अनौस्ट अ स्कीम नेम्ड मात्री बंद्रा इन इट स्टेट बजट दो जार एक की बाई जो इना चो केड़ी स्टेट है जिनने आप दे बजट दे वेच एक स्कीम है मात्री बंद्रा ओस नू एनौस किता है महराष्ट्रा, वेस्ट मेंगोल, लद्दाख या जमू एन कश्मीर मात्री बंद्रा जेड़ी की पूर वीमेन वास्ते एक स्कीम है जेड़ी की सेल्फ हेल्प ग्रूप्स दे नाल जड़ा है वो इंप्लिमेंट किती जाएगी मात्री बंद्रा योजना एनना चो केड़ी स्टेट है जिनने एनौस किता है सो केड़ी स्टेट ने आता बजट एनाउंस किता है हुने वेस्ट बेंगोल ने सो वेस्ट बेंगोल ने मात्री बंदना स्कीम लॉंच किती है इंडिया जी फर्स्ट फुल फ्लेज्ट इंटरनेशनल क्रूज टर्मिनल शेल भी सेट अप इन विच स्टेट असम केरल मद्या परदेश या बिहार किते होईगा जी इंडिया दा पहला फुल फ्लेज्ट इंटरनेशनल क्रूज टर्मिनल दस हो जी फटावट केड़ी स्टेट देवेचे इंटरनेशनल क्रूज टर्मिनल फुल फ्लेश दे तो उड़ते बनाया जाएगा असम है केरल है मद्या परदेश है या बिहार है सही आंसर है जी अन्दा केरल जीड़ा मैं गल कर रहे है से कांगी कोची इंटरनेशनल जीड़ा पोर्ट है या कोची मेजर पोर्ट है वो ऐसे करके नियूज देवे सीगा तो दस्तो दोस्तो हुन तक वी कोशन हो चुकी है तो एनना वी कोशन देवेच आप दा कमेंट करो कि थोड़ा जड़ा की स्कोर है और रहे है कमेंट बोक्स देवेच अगर तुसी लिखना चाहो ता लिख सकते हो निता कोई प्रॉलम नहीं है मेरे अकोर्डिंग जड़ा है अगर थोड़े more than 15 marks आ रहे है then ही okay है वैसा मैं 18 ही होंगा लेकिन फिर भी चलो कोई नहीं कोशन थोड़े जे कई वरी कुमाके भी बान जादे है more than 15 अगर answer थोड़े सही है गया है ता you are okay थोड़ी त्यारी कुछ आद तक सही चाल रही है 20 out of 20 दा बेस्ट है ही है more than 18 best है गया है अगर more than 15 है ता good category दे वेज तुसी है गया हों कोई ना कोई एक newspaper पाढ़ लो ठीक है specially अगर दा हिंदू पाढ़ लो तो अंदे वर्गी ता कोई रीजी लेकिन फेर भी अगर तुसी थोड़ा इजी वे नू जाना चानने हो वैस्ता इजी कुछ नी होंदा या जो भी यह मुश्किल कुछ नी होंदा इक कोई गल्ले जो भी तुसी करन लाग जो थोड़ा PCS Preach आके देखो सारी यहां जड़ियां पी आई भी यह न्यूस तो सारे कोशन बने हैं तो तुसी वह भी कर सकते हो आप दे जड़े नोट्स बनाओ जित्तो भी कोई सोर्स यूज करो किसे नों भी फोलो करो लेकिन आप दे नोट्स बनाओ उन्नों टाइम टो टाइम दे विच जाके पता लागी जाएगी मेरा जड़ा ओथे लेक्चर है रोज स्वेरे आठ वजे ओथे लेक्चर आंदे है जिस तरह आपा ऐस लेक्चर दे विच पढ़ देयां ऐसे दरीके ना जीड़ियां भी न्यूस डेली तो रते बन दीया है वो सारी न्यूस दा कंप् मिल देयां दोस्तों अगले संडे ऐस यूट्यूब चैनल ते अधरवाइस अगर तुसी रेस अकेडमी ओफिशल आप डाउनलोड कर रखी है या कर रोंगे ऐस तो बाद तक कल स्वेरे 8 बजी आपा ऐस चैनल ते या ऐस लेक्चर माल मिल देयां थैंक यू सव मच अल दी बेस्ट ऑर यूर प्रिपरेशन तो किसे भी तीके ली कोई हल्प चाहिए होवे यू थे यूए यू रोप यूर मेसेज इन दी चैट बोक्स और इन दी कमेंट बोक्स अन्क यू सव मच फ्रेंड्स मिल देयां पर आपा थैंक यू सव मच अल दी बेरी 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 बेस्ट